नमस्कार साथियों, केरियर पॉइंट के यूट्यूब चैनल पे एक बार पुन्हा आप सभी का स्वागत है साथियों आज की जो वीडियो है वो सामान हिंदी के एक महतपूर चैप्टर वर्ण माला करम से संबन दीत है तो मैं चाहूँगा कि जितने भी हमारे स्टूडेंट इस चैनल से जूडे हुए हैं या फिर जो नए यूजर्स आ रहे हैं वो हमारे स्टूड को जरूर सब्सक्राइब कर दें जिससे आपको हमारे चैनल पे उपलब्स जितने भी वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें तो साथ यो जो आज का चैप्टर है हिंदी का वर्ण माला करम ही है आप आगामी परिक्षा है लिख पाल यूपी बीड इंटरेंस एक्जाम या फिर यूपी पीस्टी से सम्मंधित देखेंगे आप सभी एक्जामों में ये इक्विली इंपोर्टेंट है तो मैं चाहूँगा कि भी जितने भी स्टूडेंट हमारे से जूड़े हैं वो जल्दी से लाइव चैट के लिए आ जाएं और हर एक कोशन का आंसर कमेंट सेक्शन में बताएं साथ ही साथ हर एक कोशन का जो एक्स्प्लेनिशन है अगर आप उसे ध्यान से समझते हैं तो ऐसी के दौर पर आप इस सके से कभी भी कोई कोशन गल्रत आपसे नहीं होगा ठीके साथ ही यो तो जो आज के टेस सरी जिए उसे हम लोगग स्टार्ट करते हैं तो आज की जो टेस सरी का पहला कोशन है वो आप देख सकते हैं हिंदी वर्ड माला में कितने स्वर हैं हम इस जितने भी questions हो सकते हैं संभावित उसको लेने का प्रयास करेंगे आप सभी इसका answer करें कि हिंदी word माला में कितने स्वर होते हैं आपके विकल्प है 9, 12, 11 या फिर 8 आप देख सकते हैं इस question का जो answer होगा वो होगा option C, 11 यहाँ आप इसको समझेंगे कि स्वतंतर रुप से बोले जाने वाले वर्ड या बीना किसी बाधा के बोले जाने वाले जो वर्ड होते हैं उन्हें हम स्वर कहते हैं स्वरों की संख्या अगर आप देखेंगे तो कुल स्वरों की संख्या तो 13 है लेकिन मुख्य रूप से जो प्रयोग मे लाए जाती है उनकी संख्या 11 होती है तो यहां पर जो स्वर है आ से लेकर अंगह तक जो लिखा हुआ है तो यहां आप ध्यान रखेंगे लेकिन आप देखेंगे कि मुख्य रूप से जो अंगह और आ है विकल्पों को आप देख सकते हैं Question है आपसे कि निम्न में स्वर की प्रकार का च्वेयन करे आपके चार विकल्प है हरस्व स्वर, दिर्ग स्वर, पलूट स्वर या फ्रोडी है उपरोक्त तीनों स्वर के प्रकार होते हैं आपको बताना है कि इसमें स्वर के कौन से प्रकार होए कुश्चिन सेकेंड है जो साथ हो इसका जो आंसर है वो आप देख सकते हैं इसका आंसर है उपरोक्त तीनों स्वर के प्रकार होते हैं यहां आप समझेंगे कि जो स्वर होते हैं, कहा जाता है कि जिनको बूलने में किसी की मदद किया हो सकता नहीं होती, यह स्वतंत रिकाई होते हैं स्वर, और इनके तीन प्रकार होते हैं, हरस्व स्वर, दिर्ग स्वर और प्लूट स्वर, तो यहां इस कोशन का जो आंसर होग और इन चारों आपसन में से आपको बताना है कि हिंदी वर्ड माला में निम्न में से कौन सा हरस्वस्वर का उधारण है ये कैसा है यूनिट है साथ है जिसको आप देखेंगे अकसर परिक्षाओं में कोश्चन आते हैं और यहां से गलतियां होती है अगर आप इस वीडियो में सुरू से लेकि अंदे तक बने रहेंगे तो निस्चित तोर पे आप इसके विकल्ब को सही कर पाएंगे और इसके कौनसेप्ट को समझ पाएंगे कुश्चन नमबर जो थार्ड इसाथ है इसका जो आंसर है ओप्सन बी आ, ई, उ, और री यह जो चार होते हैं इनको हरस्वस्वर कहा जाता है यह आप धियान रखेंगे हरस्वस्वर से क्या तात पर है तो आप यह समझ सकते हैं जिन स्वरों के उचारड में कम समय लगता ह या फर एक मातरा का समय लगता है उन्हें हम हरस्वस्वर कहते हैं हरस्वस्वर के अन्य नाम मूलस्वर भी हैं लगुस्वर भी हैं और इसे हरस्वस्वर भी कहा जाता है तो उमीदे साथियों आप इसको समझ पाए होंगे बढ़ते हम निक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन जो fourth है उससे आप देख सकते हैं हिंदी वर्ड माला में निम्न में दिर्ग स्वर के कौन से वर्ड आते हैं आप इन चारो विकल्पों को देखें और आपको यह बताना है इन चारो विकल्पों में से कि दिर्ग स्वर का उधाराण इसमें कौन सा है आप यहां देख सकते हैं जो question number four से साथ ही इसका जो answer है वो है आपका option A यहां पे जो देखेंगे साथ हैं दो दो चार दो चेक साथ आ, ई, उ, ए, आ, ओ, और ओ जिन स्वरों के उचारण में अधिक समय लगता है यानि तुलनात्मक रूप से मूल स्वर से अगर ज़्यादा या दोगुना समय लगता है तो उसे हम दिर्ग स्वर कहते हैं यहां परिभासा भी देख सकते हैं कि जिनके उचारण में लगु स्वर से दोगुना समय लगता है उन्हें हम दिर्ग स्वर कहते हैं तो आप दियान रखेंगे मूल सवर जो हते हैं या हरस्य सवरुन की संक्या है चार जिबकि दिर्ग सवरों की संक्या कितनी है साथ बढ़ते हैं हम अपने नेक्स कोशिन की तरफ साथ ही उसको देख सकते हैं वह सवर कौन सा है जिसके उचारण में दिर्ग सवर से अधिक समय लगभग तीन मातराओं के बराबर का समय लगता है इसे त्रीमासिक स्वर भी कहा जाता है आपके विकल्प है अग्र दिर्ग स्वर पस्च दिर्ग स्वर पलूट स्वर या फ़र डी आप्सन है उप्रोक्त में से कोई नहीं एक बार आप कोश्चन और विकल्पों को ध्यान स देखिएं फिर अपने-पने अंसर कमेंट सिक्सिर में बताएं आपको बताना है कि वह कौन सा स्वर है जिसमें 3 मातराओं का समय लगता है आप देख सकते हैं कुशिन नमर जो फिफ्ट है साथ है उसका जो आंसर है वो है आपसंसी प्लूट स्वर प्लूट स्वर का एक जो उधारण है जो ओम जो आप बोलते हैं इसका जो चारण होता है ये प्लूट स्वर कहलाता है तो यहां तक आप concept clear रखेंगे कि स्वर जो होते हैं जिनको बोलने में किसी और کی मदद क्या हो सकता नहीं होती स्वतंत्र होते होते हैं उसे स्वर कहते हैं उसके तीन प्रकार होते हैं हरस्व स्वर जिसमें एक मात्रा का समय लगे दिर्गस्वर जिसमें दो मात्रा का समय लगे और प्लुटस्वर जिसमें तीन मात्रा का समय लगे उसे हम प्लुटस्वर कहते हैं बढ़ते हम अपने नेक्स कुश्चन की तरफ कुश्चन नमर जो 6 से साथ हो वो देख सकते हैं आप जो वर्ड कंठे स्रेडी की होते हैं तथा निरानु नासिक यानि मौखिक स्वर कहलाते हैं वे निम्न मेंसे कौन है आपसन ए है आपका आ, बी आपसन है आ, सी आपसन है आ या आ, या फिर डी आपसन है अंगह और आ आपको बताना है कि जो वर्ड कंठे स्रेडी के होते हैं तथा निरानु नासिक या मौखिक स्वर कहलाते हैं वे निम्न में से कौन है आप वर्ड माला करम के अगर हर एक अक्षरों का उचारड समझेंगे तो आप आंसर इसका जरूर कर सकते हैं आप देख सकते हैं क्षरों का जो उचारड स्थान है वो कंठ होता है तो आप इन चारों विकल्पों में जो डी उप्सन है इसको आप देखेंगे ये कंठ स्वर के अंत्रगत आएगा बढ़ते हैं निक्स कोशन की तरब कोशन नमर जो सेविन थे उसे आप देख सकते हैं निम्न में वण माला के आधार पर स्वर के प्रकार का चयन करें अग्रिस्वर, मध्यस्वर, पस्यस्वर या फिर उप्रोक में से सभी आपको वण माला करम के आधार पर स्वर के प्रकार का चयन करना है आप देख सकते कुश्चन नमर जो 7 से साथ है उसका आंसर जो है option D है उपरोक्त में से सभी क्योंकि उपर जो तीनों A, B और C है ये सभी स्वर के प्रकार में ही इनकी counting होती है बढ़ते हम अपने next question की तरब question नमर जो एर्थ है उसे आप देख सकते है जीब के उपयोग के आधार पर अग्रस्वर निम्ण में से कौन से है आपके पहल फस्विकल्प है वो देख सकते है A, O, O, O और O B option है A या फिर C option है O, D option आप देख सकते हैं आपको बताना है कि जीब की उपयोग की आधार पे अग्रस्वर निम्न में से कौन से हैं। आज की जो हिंदी की टेस स्रीज साथ है इसमें हमने महत्वपूर आपके लिए 30 प्रस्ण लिए हैं। जो कि आप इस चैप्टर से इन से अधिक कोशन कहीं नहीं देख सकते हैं। इनके उच्चारण में आप देखेंगे जीब का जो अग्रब भाग होता है वो कारिगरता है। बढ़ते हम अपने निक्स कोशन की तरफ कोशन नमर जो नाइन थे इसे देख सकते हैं। जीब के उपयोग के आधार पर पस्चस्वर निम्न में से कौन से हैं। आप चारो विकल्पो को देख सकते हैं। इसके बाद अपने अपने आंसर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको बताना है कि पस्चस्वर निम्न में से कौन है। कौन निम्न में जो नहीं थे साथ हैं। इसका जो आंसर है वो है ऑप्सन ए। जो ऑप्सन ए के जितने भी अक्षर हैं आप देख सकते हैं। इनका उचारण जीब के पिछले भाग से होता है। अता है इन्हें पस्चस्वर कहा जाता है। तो यहाँ आप एक बात क्लियर रखेंगे। जीब के अगले भाग से जो बोला जाता है उन्हें अग्रे स्वर कहा जाता है। और जो पिछले भाग से बोला जाता है उन्हें पस्चस्वर कहा जाता है। आप इनके उचारण आ, मुख खुलने के आधार पर विवरित स्वरडर वर्ड कौन सा है आपके विकल्प है I, A, A, O, या फिर A आप इन चारों विकल्पों में इसे बताए कि विवरित स्वरडर वर्ड कौन सा है सामानी हिंदी का जो पहला चैप्टर वर्ड मालाकरम है अगर आप इस chapter को समझ पाए तो आप हिंदी के आप समझ लिए जितने भी chapter है उनके हर एक questions को आप solve कर सकते हैं क्योंकि ये एक core point है पूरे हिंदी का question नमर जो 10 से साथ है इसका जो answer है वो है option DR आप देख सकते हैं विवरित किसे कहा जाता है तो आप ये भी समझ लेज़ें जिनके उचारण में पूरा मुख खुलता है उसे विवरित स्वर कहा जाता है इन चारो विकल्पों में जो D option है अगर आप इसका उचारण करते हैं तो आप खुद इस से को देख सकते हैं इसमें आपका पूरा मुख खुलेगा इसे ही हम क्या बोलते हैं विवरित स्वर कहते हैं बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर जो 11 है जो कि बहुत ही important question है पेपर के according देख सकते हैं आप आयोग वाहवर्ड निम्ण में से कौन से है आप चारों विकल्पों को देख सकते हैं और आपको बताना है कि आयोग वाहवर्ड कौन से है question नमर जो 11 है इसका जो answer है वह आपका option A आप देखेंगे जो अंगा और अंगा जो दो बार लिखा है तो दोनों के लिखने का एक तरीका है इस तरह भी लिखा जा सकता है या ऐसे भी आमतर पर आयोग वाह जो होते हैं उनकी संख्याद आप देख सकते हैं दो होते हैं अब सवाल यह उठता है कि आयोग वाह कहते किसे हैं तो आप एक बार यहाँ परिभासा देख सकते हैं ऐसे वर्ड जो ना तुस्वर होते हैं और ना ही वेंजन होते हैं उन्हें अयोग वाह वर्ड कहते हैं इसलिए आप देख सकते हैं यहाँ जो अयोग वाह है यहाँ पे option होगा आपका A बढ़ते हैं हम अपने next question की तरब question number जो बार है उसे देख सकते हैं आप हिंदी वर्ड माला में सामाने तफ वेंजन कितने प्रकार के होते हैं आपके विकल्प हैं पांच, चार, दो या फिर छे question number जो बार है साथ हो इसका जो आंसर है वो है option D छे आप देखेंगे सामाने तफ वेंजन जो होते हैं वो छे प्रकार के होते हैं यहां पर इसके detail को देखेंगे तो आप इसको समझ पाएंगे, जो वेंजनों की संखेवोँ वो होती है 41 यहां पर आप धियालनगे जो छे उसके प्रकार है वो है इसपर्स वेंजन, अनुनासिक वेंजन, अंतस्थ वेंजन, उस्म वेंजन, उच्छिप्त वेंजन और छठा है सैयुक्त वेंजन आप ध्यार नखेंगे इन जो छे प्रकार है वेंजन के इन से सम्मधित प्रशन आगे आने वाले हैं तो वहाँ इनके concept को और भी हम clear कर लेंगे, फिलहाल में आप ये समझे, vengeance के जो मुख्य होते हैं, वो छे प्रकार होते हैं, बढ़ते हम अपने next question की तरफ, question number जो 13 है, उसे आप देख सकते हैं, इस first vengeance कितने होते हैं, आपके जो विकल्प हैं, वो देख सकते हैं आप, पहला विकल्प है 27, दूसरा विकल्प है 26, तीसरा विकल्प है 30, या फिर चौथा विकल्प है 30, आपको बताना है कि इस first vengeance की संख्या कितनी है, question number जो 13 है, इसका जो answer हो है, आपका option A, 27, आप देख सकते हैं, हवा मुख के विभीन इस्थानों पर ispurs करके बहार निकलते हैं, आप ध्यान रखेंगे, जो हम किसी भी अक्षर का वो चारड करते हैं, तो हवा जो मुख से निकलती है, तो जिन इस्थानों को ispurs करके निकलती हैं, उस आधार पे हम इस पर स्वेंजन की पहचान करते हैं यहां आप देखेंगे कि जो भी वर्ण माला करम है यहां का सिले की मातक यहां ध्यान रखेंगे अक्षर का सिले की मातक को आम तोर पे कहा जाता है कि इस पर स्वेंजन जो होते हैं का से लेके मातक होते हैं और हर एक पांच पांच अक्षरों के क्रम को वर्ग कहा जाता है तो जो पहला देखेंगे का खा गा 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 अंगा जो का है तो जो पहला अक्षरों होता है उसी के नाम पर उसे वर्ग कहा जाता है जिसे यहाँ चा है तो इसे चौ वर्ग कहा जाएगा टौ है तो टौ वर्ग तो अगर आप पांच अक्षरों के क्रम को सीधार लिख देते हैं तो यह स्पर्स वेंजन कहलाएंगे कौ से लेके पौ वर्ग तक और इसके अत्रिक्त दो अक्षर जो रोड़ा होते हैं इन्हें भी इनीक अंतरगत माना जाता है तो पांच वर्ग है तो पच्चीस हो गए और दो अत्रिक्त हो गए तो टोटल कितने हो गए सत्ताइस तो आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे जो स्पर्स वेंजन की संख्या है वो होती है सत्ताइस उमीद है आप इसे समझ पाए होंगे बढ़ते हैं निक्स कोश्चन की तरफ कोश्चन नमर चौदा देख सकते हैं आप अनुनासिक वेंजन कितने प्रकार के होते हैं आपके विकल्ब हैं चार, तीन, पांच या फर छे आपको बताना है कि अनुनासिक वेंजन कितने होते हैं कुश्चन नमर जो चौदा है साथ है इसका जो आंसर है वो है आपसन C पांच अनुनासिक वेंजन नहीं है इसे नासिक के वेंजन भी कहा जाता है आप ध्यान रखेंगे वड माला के प्रतेक वर्ग का जो पाचवा अक्षर होता है वो उसे हम अनुनासिक वेंजन कहते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे यम अर्ण नम बोला जाता है तो यह जो पाच अक्षर है जो उपर कुश्चन में आप देखेंगे जो वर्ग थे उसके पाचवे अक्षरों को तो कौवर्ग में लाश में अंगा है, चौ में यौ है, टौ में रौ है, तौ में नौ है, तथा पौ में मौ है तो यह जो पाँचवा आक्षर है, उसे ही हम अनुनासिक विंजन कहते हैं उमीद है, आप इसे समझ पाए होंगे, बढ़ते हैं निक्स कुशन की तरफ, कुशन नुमर जो पंद्रह है वो देख सकते हैं आप अन्तस्त्विंजन कितने होते हैं, तीन, चार, पांच या फिर छे कुशन नुमर जो पंद्रह है साथ है, इसका जो आंसर है वो है उपसिन B, चार अन्तस्त्विंजन जो होते हैं, चार उन्हें आप देख सकते हैं, या रा लव, ये जो चार अक्षर होते हैं, इन्हें हम अन्तस्त्विंजन कहते हैं कोश्च नमर जो सोला है उसे देख सकते हैं उसमें वेंजन कितने होते हैं यहां से आप सबी जल्दी-जल्दी कोश्च के आंसर करते रहें देखिए कोश्च नमर जो सोला है साथ है जो आंसर है वो है आपका option C, 4 उसमें वेंजनों की संख्या भी 4 है आप देख सकते हैं शा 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 और हा ये जो चार है इन्हें हम उसमें वेंजन कहते हैं निक्स कोशन की तरफ बढ़ते हैं कोशन नमर जो सत्रह है उसे देख सकते हैं आप उच्छिप्ट वेंजन कितने होते हैं Question number 17 आपसे हैं कि उच्छिप्ट विंजन कितने होते हैं? आप चारों विकल्पों को देख सकते हैं. पहला विकल्प है तीन, दूसरा है दो, तीसरा है तीन या फिर चौथा है चार. आपको बताना है कि उच्छिप्ट विंजन कितने होते हैं? Question number 17 आपसे हैं उच्छिप्ट विंजन कि जो संख्या है वो होती है दो. आप इसे ऐसे समझेंगे कि ऐसे विंजन जिनके उच्छिप्ट में जीब उपर उठकर जटके के साथ नीचे को आए. इसमें दो अक्षर आप देखेंगे ड़ो ड़ो. इसमें आप देखेंगे जीब क जो उच्छरड है आप इसको एक बार बोल के भी देख लेंगे तो आपको परिभासा इस पस्रूप से समझा जाएगी. तो जो उच्छिप्ट विंजन है उनकी संख्या है दो. यह ध्यान रखेंगे आप. बढ़ते हैं नेक्स कुश्चिन की तरफ. कुश्चिन नमर जो अ उच्छिप्ट विंजन की संख्या कितनी है? बढ़ते हैं अपने निक्स कुश्चिन की तरफ. कुश्चिन नमर जो आपके लिए उननी से वो देख सकते हैं. हिंदी वर्ण माला में. दन त्यवेंजन कौन से है आपके चार विकल्प आपके सामने हैं आप इन्हें देख कर बता सकते हैं कि हिंदी वर्ड माला में दन त्यवेंजन कौन से है क्वेशन नमर जो 19 इसका आंसर जो है ओप्सिन सी तथदधन इनके उचारण को अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे दन तिसे तात पर होता है उपरी दातों के निकट से दातों के प्रयोग से बूले जाने वाले वर्ड दन्त कहलाते हैं अतह दात वजीब के सपर्स से बूले जाने वर्ड दन्त विंजन कहलाते हैं आप देख सकते हैं जो ता वर्ग हैं उसके जितने भी सदस्ते हैं ता था दा धा ना और लासा ये एक दो एक्स्ट्रा जो है इनको अगर आप उचारड करेंगे तो यह सभी धन्त वेंचन के अंतरगत आएंगे साथ यो आज की जो वीडियो इसे आप जरूर दो से तीन बार देखेंगे तभी जाके आपको इसके कॉंसेप्ट क्लियर होंगे क्योंकि बाकी हिंदी के चप्टर इतने क्लिस्ट नहीं हो सकते यह इतने टफ नहीं है जितना की वड़माला करम है यहाँ कोशन आप देख सकते हैं कोशन नमर 20 हिंदी वड़माला में मुर्धन्य वेंजन कौन से हैं आप चारोवी कल्पों को देख सकते हैं और फिर आप बताएं कि इसमें से मुर्धन्य वेंजन कौन से हैं। कुश्य नमर जो B से साथ है। इसका जो आंसर है वो है आपका option C, आप इसे देख सकते हैं। सुरी यहां पर option आपका B option है यह, C में थोड़ी से गड़वड़ी थी, आप B देख सकते हैं। option B, यहां मैं आपको समझाना चाहूँगा कि मुर्धन्य या मुर्धन्य से तातपर्य होता है, मुग के भीतर की छत का अगला हिस्सा, आप इसको ऐसे समझेंगे साधार सब्दों में, कि जिन सब्दों के उच्चारण में, आपकी जो जिहवा है वो आंगे की तरफ जाके ऐस इसे फोल्ड हो जाती है, मुड जाती है, आप इसे ऐसे ध्यान लखेंगे, अगर आपके मुख की जिहवा किसी वर्ड के उच्चारण में आगे जाके इसे फोल्ड होती है, तो इसे हम मुर्धा कहते हैं, जैसे अगर आप टा को पढ़ेंगे, तो टा को पढ़ेंगे आप देख सकते हैं तो आपके जीब जो आँगे की तरफ जाके से फोल्ड होगी ठा डा डा तो इनमें जितने भी अक्षर इनके उच्छारण में आप देखेंगे जीब आँगे की तरफ जाके मुड़ती है इसलिए से हम मुर्धा कहते हैं कुश्चन नमबर जो 21 से उसे देख सकत होगा आप देखेंगे इनके प्रियोग में आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं विकल्पो के आधार पे कुश्चन का आंसर बताएं बिल्कुल कुश्चन नमबर जो 21 से साथ हुए इसका जो आंसर है वो है आप साथ के साथ जो भी मैं कुश्चन बोल रहा हूँ क्योंकि ये वर्ड माला करम उच्चारण के आधार पे है तो आप इनको बोल के भी देख लेंगे दोनों ओठों के इसपर्स से जो ध्वनी बनती है उसे ओस्ट वेंजन कहा जाता है आप देखेंगे जो पा वर्ग के जो सदस्य है पावअभव मा एवम स्वरों में दो होते हैं उ और ओ इन दोनों के उचारण में ओड इसपर्स होते हैं इसलिए नहीं हम ओस्ट वेंजन क कौन से हैं, आपके चार विकल्प हैं, व, य, र, या फिर ल, आपको बताना है कि इसमें दन्तोष टिविंजन कौन सा है, हिंदी के, मैं कोसिस करूँगा कि हिंदी के जितने भी important chapter है, उन सभी का question वीडियो में आपको बना के जरूरी हाँ share करूँ, अगर आप उसके explanation को समझेंगे, तो हिंदी को समझने का ये सबसे आसान और सबसे बहतर तरीका है, question number 22 आप देख सकते हैं, आपको लगेगा कि उपर की दात और जो निचला होट है, वो मिल रहे हैं, तो उसे हम दन्तोष टेइस आप देख सकते हैं, ये एक थोड़ा अलग question है कि हिंदी वर्ड माला में वत्सिवेंजन कौन से हैं, आपके चार विकल्प दिये गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि हिंदी वर्ड माला में वत्सिवेंजन कौन से हैं, देख सकते हैं आप question number 23 इसका जो answer है, वो है आपका option A, सा, रा और ला, इसे वत्सिवेंजन बोलाया, वत्सिवेंजन मतलब होता है दंत प्लस मसूड़ा, यानि दंत मूल से जो इन अक्षरों का उचारण होता है, उन्हें हम वत्सिवेंजन कहते हैं, बढ़ते हैं हम अपने next question की तरफ question number 24 से साथ हैं, उसे देख सकते हैं, निम्नमिस से अर्धस्वर वेंजन कौन से हैं, आपके विकल्प हैं, option A, या रा, बी option है, या वा, सी option है, रा ला, एफ़ डी option है, वा ला, आपको बताना है कि अर्धस्वर वेंजन कौन से हैं, question number 24 से साथ है, उसका answer है, वा आप देख सकते हैं, या वा, अर्धस्वर वेंजन जो होते हैं, या तथा वा, इन्हें ध्यान रखेंगेंगे आप, question number 25 की तरफ चलते हैं, यह बहुत ही important question है, निम्न में से लुन्ठित वेंजन कौन सा है, आपके विकल्प है, या रा ला वा, आपको बताना है इन्हें से लुन्ठित वेंजन कौन सा है, आप जीतने भी student अगर आपने हमारे coaching classes ज्वाइन की होगी, तो हमने हिंदी में आपको बहुत ही important धंग से, और बहुत अच्छे धंग से आपको मैंने इसका पूरा explanation दिया हुआ है, इसके अलावा, जो भी साथी YouTube channel से जुड़े हुए हैं, तो आप हमारे playlist के हिंदी section में ज प्रिक सकते हैं, जहांपे मैंने हर एक point को बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही भी धंग से आपको समझाने का प्रयास किया है, तो आप निस्चित तूर पे इस वीडियो के complete होने के बाद आप हमारे channel के playlist में जाकर सामाने हिंदी के सारे वीडियो को आप जरूर देखें question number 25 का जो answer साती हुआ है, option B, raw, raw को लुन्ठित वेंजन कहा जाता है, question number 26 है, यह सब fact वाले question है, जिने आप याद रखें, question number 26 है साती है, इसके जो विकल्प है, चारो आप देख सकते हैं, निमन में पार्स्विक वेंजन कौन सा है, पार्स्विक वेंजन कौन सा है, आप सुन सकते हैं, या, व, र, ल, ल, इन चारो विकल्पों में आपको बताना है कि पार्स्विक वेंजन का उदारण कौन सा है, देख सकते हैं, आप question number 26 का answer है, वो है option D, ल, जिनके उचारण में वायू का, वायू जीव के पास से निकलती है, उन्हें हम पार्स्विक वे हैं, आप law का उचारण करके देख सकते हैं, law, तो लगे गा कि उचारण में वायू जीव के पास से निकलती है, बढ़ते हैं, निक्स question की तरफ, question number 27 से वो देख सकते हैं, निम्न में से नासिक के वेंजन कौन से हैं, हाला कि इस question का जिकर हम लोग सुरुआत के तीसरे या च question number 27 से साथियो, इसका जो आंसर है, वो है आपका option D, यम गर्णम, ये जो पाँच अक्षर हैं, इन्हें नासिक के वेंजन कहा जाता है, आप देखेंगे महस्वर सुत्र में भी इन पाँचों अक्षरों का एक साथ प्रयोग किया गया है, नासिक के वेंजन आप देख सकते केवल स्वास का प्रयोग किया जाए, उसे हम क्या कहते हैं, question number 28 को आप देख सकते हैं, हिंदी के वेंजने जिनके वड़ों का उचारण करते समय केवल स्वास का प्रयोग किया जाता है, सघोस, अघोस, अलप प्राड या फिर D option है, महा प्राड मैं आपसे ये बार-बार बता रहा हूँ कि अगर आप जितने भी विकल्प आ रहे हैं, इनके उपर अगर आपको डाउट है, तो आप हमारे प्लेलिस्ट के हिंदी में जरूर जाकर वड़ों माला चेप्टर को देखें, वहाँ पे आपको सारे डाउट्स दूर हो तो था फशशः ये चारक्षर अत्रिक्त, इनको हम अगोस वर्ड कहते हैं, बढ़ते हैं रिक्स कोईशन की तऱ कोईशन नमर जो उन्ती से वो देख सकते हैं, जिन वेंजन वर्डों के उचारण में मुख से कम स्वास निकलती है, उन्हें क्या कहते हैं, महा प्राड वे प्राड वेंजन या फिर उप्रोक्त में से कोई नहीं, यहां ध्यान रखेंगे, प्राड से तातपर्य होता है वायू की मात्रा, अल्प है तो मुख से कम वायू की मात्रा, महा प्राड है तो मुख से ज़्यादा वायू की मात्रा, तो इसी से सम्मंधित ये प्रशन बना ह हुआ है आप देख सकते हैं कोशन नमर जो 29 से उसका जो आंसर है वह option B अलप प्राड वेंजन क्योंकि इसमें बोला है कि कम स्वास निकलती है तो अलप मतलब थोड़ा होता है इसे आप ऐसे याद रखेंगे ऐसे वेंजन जिनके उचारड के लिए कम अंताप्राड वायू अवस्यक होती है ये प्रतेक वर्ग के प्रत्थम तरतिय पंचय मक्षर तथा अंतस्त वेर्ड जो होते हैं उन्हें हम अलप प्राड कहते हैं साथिव आज की टे सरीज का जो लास्ट कोशन है उसे आप देख सकते हैं कोशन नमब जो तीस है जिन वेंजन वर्डों के उचारण में मुक्ष से अधिक स्वास निकलती है उन्हें क्या कहते हैं आपके जो चार विकल्प हैं वो देख सकते हैं महा प्राड वेंजन अलप प्राड वेंजन या प्राड वेंजन या फिर उप्रोक में से कोई नहीं question number 30 इसका जो answer है option A maha proud dimension maha proud यानि अधिक वायू की मात्रा तो यह ही आप से question पूछा था question number 30 इसका जो answer है वो है maha proud dimension इसका explanation को आप देख सकते हैं ऐसे vengeance जिनके उचारड के लिए अधिक अंता facebook प्राद वायू आवस्यक होती है और प्रतीक वर्ग के दुतिय चतुर्थ तथा उसम वर्ड को हम महाप्राड कहते हैं आप देख सकते हैं जो पहला वर्ग है तो का छोड़ देंगे तो खा दूसरा हो गया गा छोड़ेंगे और फिर घा जो है वो ले लेंगे तो चौथा अक्षर तो देखेंगे पहले में खा और घा दूसरे में चा और जा याणि हर एक वर्ग का दूसरा और चतुर्थ अक्षर महाप्राड कहलाता है इसके अतरिक एक जो उसम वेंजन है शा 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 है तो ये महाप्राड के अंद्रगत आते हैं तो उमीदे साथियो आज की जो टेस्रिच के हमने महत्रपूर आपके लिए 30 प्रशन लिये थे आप उन्हें समझ पाए होंगे और यहां से आपको वर्ण माला करम के बारे में एक बहतर समझ हो गई होगी यहां आप इसको समझाने के लिए मैं आपको एक लाश्ट में एक कुछ पॉइंट्स बताता हूं जिससे आप ध्यान रखेंगे यहां आप सभी देख सकते हैं मैंने जितने भी कोशन आपको बता है तो उनसे परिभासा से समझेट मैंने एक छोटा सा यहां पर आपके लिए बनाया होगा फ्लो चार्ट जिससे आप देख सकते हैं कि हिंदी वर्ड माला में स्वर और वेंजन से मिलकर बनता है हिंदी में जो वर्डो यानि स्वर और वेंजन है उनकी कुल संख्या कितनी है? बावन यह धियान रखेंगे अगर आपसे पूछे कि हिंदी में पूरे वर्ड माला में कितने अक्षर है तो आप कहेंगे बावन जिसमें से 11 स्वर हैं और 41 क्या होते हैं? वेंजन इन वर्डों के विवस्तित उम क्रमबद समू को वर्ण माला कहते हैं वर्ड हिंदी भासा में प्रियुक्त सबसे छोटी इकाई है तो आप दिहार लखेंगे जो वर्ड या फिर अक्षर होता है वो भासा की सबसे अलबतम या सबसे छोटी इकाई होती है इसके अलावा आप कुछ पॉइंट्स और दिहान रखेंगे स्वर जो है इसके बारे में थोड़ा डीटेल ही हाँ देख सकते हैं कि स्वर किसे कहते हैं तो स्वर उन वर्डों को कहते हैं जिनका उचारड बीना किसी औरोध तता बीना किसी दूसरे वर्डों की सहायता से होती है स्वर के जो प्रकार होते हैं वो मुखेता तीन प्रकार होते हैं हरस्वर, दिर्ग स्वर तता प्लूट स्वर यह हरस्वर आप देख सकते हैं जिन स्वरों के उचारण में कम समय लगता है, अर्थात एक मातरा का समय लगता है, उसे हम हरस्व स्वर कहते हैं, जबकि दिर्ग स्वर होता है, जिन स्वरों के उचारण में हरस्व स्वरों से अधिक समय लगता है, या दो मातरा का समय लगता है, उन्हें हम दिर्ग स्वर कह उन्हें अम्पलूट स्वर कहते हैं जैसे कि ओम, आप इन कॉंसेप्ट को ध्यान से सुनते रहेंगे, देखें स्वर्व के कुल संख्या जो है इग्यारा, औ से लेके ओ तक, जबकि अगर हरस्व स्वर देखें, तो इन इग्यारा में केवल चार हरस्व स्वर हैं, पहले चार अक्षर जो हैं, आप उन्हें देख सकते हैं, ये हरस्व स्वर हैं, जबकि बाकी जो साग्थ अक्षर हैं, उन्हें हम दिर्ग स्वर कहते हैं, यहां से आपको ये कॉंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, एक कुशन आता है कि मात्रा किसे कहते हैं, तो मात्रा आप समझेंगे, स श्वरों के बारे में ہुआ, इसके बाद आप देख सकती है, V एंजन, वेंजन किसे कहते हैं तो कहेंगे, वेंजन उन वरडों को कहते हैं, जिनका उचारड स्वर की सहाइता से किया जाता है, वेंजन के अगर मुहता प्रकार देखेंगे, लेकिन इसमें अगर टोटल देखेंगे तो टोटल हम यहां पांच ले सकते हैं कुल अक्षरों के आधार पे इस पर्स वेंजन, अंतस्त वेंजन, उसमेंजन, आगत वेंजन और संयुत वेंजन कुल वेंजनों की जो संख्य है साथ ही और वो है 41, जिसमें इस फर्स वेंजनों की जो संख्य है वो है 27 आगत वेंजन यानि जो बाहर से है होए वो हमारे वर्ण माला में नहीं है जो बाहर से आते हैं उन्हें हम आगत कहते हैं उनकी संख्या है दो ज़ और फ़ इसके अलावा जो संयुक्त अक्षर यानि दो अक्षरों को मिला के जो अक्षर बनते हैं उनकी संख्या कितनी है? चार तो आप देख सकते हैं जो वो चारों अक्षर हैं छत्री छत्रो ग्या और स्रो इन्हें हम सयुक्त विंजन कहते हैं तो उमीदे साथियों कि यहाँ पे आपको जो मैंने बताया वो क्लियर हो पाया होगा एक पॉइंट और आता है जिसे अयोग वाह वर्ड कहते हैं अंगह और अह जो दो अक्षर होते हैं इन्हें अयोग वाह कहा जाता है जिसमें से अंगह को अनुश्वार और अंगह को विसर्ग भी कहा जाता है यहाँ पे आप ध्यान रख सकते हैं कि जो अनुश्वार होते हैं स्वर्ग के बाद बूले जाने वाला जो हलंत होता है वही अनुस्वार कहलाता है जिसे कि प्रपंच, कंठ या फिर छंद ये सब अनुस्वार हैं विसर्ग होते हैं जो कि महा प्राड सुचक एक स्वर होते हैं जिसे प्रातह, अतह तो ये जो अन्त के दो मात्राया जो कितने होते हैं यह सारे concept आप समझ पाएं होंगे तो आज की जो हिंदी की पहले वीडियो हमारे रही वो आपको कैसी लगी यह जरूरा आप हमें कमेंट सेक्समें बताएं और वनमाला क्रम आप कितने बहतर ढग से समझ पाएं हैं आप इसके लिए आप वीडियो को दो से तीन बार जरूर देखें तो आप बहतर ढग से समझ पाएंगे तो चलते चलते साथ ही हम चाहेंगे कि जितने भी स्टुइंट अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा तो आप जरूर हमारे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब लाइक और सेयर करते रहें जिससे अधिक से अधिक स्टुइंट हमारे चैनल से जोट सके ठीके साथ ही हो तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं आगले दिन हम हिंदी के एक नए टॉपिक के साथ नए प्रस्णों के साथ आपसे दुबारा मुलाकात होगी तब तक के लिए धर्न्यवाद जैहिन